नमस्कार दोस्तो आएम भुपाल के फुर्सत के पलो कारेकर में आप सभी का स्वागत है और आज हमारे साथ बहुत ही खास मेमान है जो भुपाल आयो हैं जिनसे हम थोड़ी दिर में आपका पर्चे कराएंगे हमारे साथ हैं गौर्जियस और मल्टी तैलेंटेट डांसर एक्ट्रेस मॉडल के हैं जिन्होंने अपना करियर वी टीवी से शुरू किया था अभी बहुत ही खास एक जी टीवी के शो में नजर आने वाली है तेरी गलिया जो एक बहुत ही खास इशूस पर बेस्ट है जिस प जो कॉलकता में है जो एक रेड लाइट एरा है यह शो एक लव स्टोरी है दो बच्चों की कहानी है जो बच्पन में तो उन्हों पता नहीं चलता है एक बार अगर किसी से आप मतलब किसी के दोस बन जाते हो या एक कनेक्शन हो जाता है और फिर जब बड़े होकर आप बि मेरे लिए भी कुछ नया होगा जैसे मैंने आपको बोला तो या इम जस वेटिंग टो एक्स्पोर थिंग्स जो कारेक्टर जनली क्या होता है कोई भी चब आप शो करते हो नया शो करते हो तो बहुत सार्च होती क्यों कि बहुत ही खास तपके के लोगों को इसमें दिखाया जा रहा रहा है उसको किस तरह आपने शो से पहले क्या तियारी की शो को लेकर क्या रहा आप मेरे साथ ऐसा कभी-कभी अगर मैं ज्यादा प्रिपयर यहाँ तो मैं बहुत में कानिकल हो जाती हूं जो पो करना ना जादा नहीं करना और ऐसे करना जैसे कि पहली बार डायलोग सुन रहे हो तो इस शोक को लेकर मैंने काफी सारी मुवीज देखी जाना शोनागाची करके डाल था गर्लाल बड़ा है मुंबड़े नहीं में रे dedic वट नहीं को सब्सक्किन करते है अब मैसमें कर Dewaman करते है। हो रुट रहते हैं वे कंगती था में अद्धार कर सब्सक्राइस था है खाता है पूरमाल में अपर चाया है क्या गरेक्टर आप लिए तो मैं पुछकी का गरेक्टर प्ले करें हूं शीज़ वेरी स्ट्रोंग इंडिपेंडेंट फ्री गर्ल आइमीन काफी सारे जगाउं पे आज भी ऐसे सोचते हैं कि अगर आपको आगे बढ़ना है कुछ काम करने के लिए तो आपको किसी मर्त के सपोर्ट की जरुष पदे हैं तो बढ़ना बलीव उसको चो करना है वो करेगी वाई यह एफ टो डेपेंड उन समान एल्स मैं खुद की जिंदगी जी सकती हूं करता है चोड़ना का दूरा आपको तो बॉर्स राख लाख लुड़ना बना आपको चाहन पर दो प्सक्राइब आपको और दो नहीं कर आपको चाहन है अच्छी वे मैं शुरु में ही मैं बतादू I am I am the most laziest person मुझे बस सोना पसंदा तो my mom used to always tell के ये क्या करेगी ये क्या होगा but I don't know how with a massive college में but I had that passion for dance right and I always with a even sorry mom but मैं कहीं कहीं जूट भी बोला है to go for competitions and then if I win something then I tell her ही मैं ये जीत कया है तो ऐसे because मुझे बस यही करना था मुझे बस dance में करना था right and then जब मुझे ये show जर भी मैंने audition दिया तो सबसे पहले dance का audition तो dance का दे दिया फिर acting का इतना बड़ा page दिया मैंने बुला अरे कैसे करूंगी फिर रटे हुए पोपड की तरह सब रट लिया और बोल दिया तो एक होता है कि अगर आपको कोई गाइड करने मिल जाए ना तो फिर आप वो सारी चीजे अपने आप सही हो जाती है so we tv दोस्ता दोस्ती वर्ट फॉर्स शो वो किया जिसे आपने उला तालिवा कामरे को फ्रीज किया dance shows तो बहुत सारे किये थे when you started a journey फिर आपने ताल प्रस इच बहुत सारे शोज किये so कैसा रट प्रस कैसे सीखा या कोई आपको लगता है कोई ट्रेनिंग की जुरुत है acting की है see I would not say जरुत नहीं है यह एक सीखने का experience कभी खतम नहीं है even if you are even if you know you're about to die also still you will learn something and go I just feel so you just seekne ki journey वो कभी खतम हो ही नहीं सकती है but after each and every show you know uh... एक चीज मुझे जो सही लगी मैं as a person मैं ऐसी हो कि मैं ज्यादा लोगों से मिलती नहीं हूं और मेरी जो field है मैं कैसे ही पहुची मुझे ही नहीं पता रोज ही तुम्हें किसी ना किसी से interaction करना पड़ता है तो रोज जब सेट पे जाओ ऐसा नहीं है कि बस तुम्हें जाना है और जो कल किया था वही करना है पर हर एक दिन नया नया चीजे सामने आता है और कभी कबार ऐसे भी होता है कि तुमसे नहीं हो रहा है पर हाँ फिर मैं गरात को जब सोने जाओंगे फिर मैं सोचते नहीं यार यह हुआ नहीं यह ऐसे करना था अच्छा में हो जाता है और एवर नहीं है अगर आप मुंबई आओगे तो ट्राफिक तो मतलब आप परेशान हो जाओगे परेभल शज वेराते हैं यह बुदनिक भी और उसके हैसमे किसे का रहा हुआ है अंप juven आप समय को से गार है विंठ फ सयुपथर आप स्टे क्योंन अच्छे लगता है बदका। अब छुशनिक पूछन पछना है अप टो ऐसे के सक्षून का है अब।ब अव्रम् तो जब मैंने भी आंकरिंग करी तो शुरू शुरू में नहीं नहीं था प्रपेर करके जाना चाहिए फिर जाके पर एक बार जब आप कोई भी काम करते हो अगर मजे से करोगे तो वो नाचली आ जाता है आज भुषिका घर घर में क्योंकि TV is a big medium nowadays फिल्म से बड़ा हर कोई आपक रेलेट करता इस्क बाच फिर दिल दोस्ते तो वो यंग्सेर सब्साइब पॉपलर रवा कोई ऐसा इसा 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 फैन मोमें कोई जो आप शेयर करना चाहिए तो यहां पर लग गया था और I had gone to goa for चैनल भी इंडिया फैस मेरा first group dance का मैं पहली बार मैं D3 के साथ group as a group dance करे थी तो I don't know मैंने कभी इसे फैंस को ऐसे मैं तो नहीं थी वो उन सब के लिए तने पागल हो रहे थी पता ही नहीं पर किसी ने मेरे असली नाम से मुझे बुला यह कैसे हो गया मुझे तभी ना Instagram था ना Twitter मैं था पर हम अट्टिव नहीं थे अब जाके उनो तो पता नहीं मेरे मेरे मेकब दाना न तो आज अब किस्ते का रेक्शन तो तरुख को कि अर यह बख से अगल जरने का यह च्छाता है कारगा नहीं है खे ऩो खैने का अ It is a very important show for me because D3 also had joined Beat Se, so I have never done a show which is from the start. And everything is happening for the first time with me. So my mom is very happy, Dad is also very happy. And I mean… I mean… I mean… I mean… I mean… I mean, when I was young at the beginning, I mean, like, I mean I didn't even know any episodes from home. अगर कोई एपिसोड चाल रहोगा जसे मैं हो तो बोलते रहेंगे कि यह कैसे किया यह कैसे है अरे बच्पन में तो एसे नहीं थी यह उससे बेटर मैं खुद अकेले जा कर देख लो कि उनको विश्वास नहीं होदा कि मैं यह कर भी रही हुआ तो अज वशी तक के लाखो फ मैं कैसे करूंगे मैं लाइन बूल गई मैं यह हो गया मैं ऐसे होता रहता है इसे होता रहता है यह यह वेरी नर्वस तिल यूट अब टोड़े और सो एसे इतने सारे लोग मुझे फेस करके बठे मैं क्या करूं शुरू बे तो मैं हसी भी नहीं निकल देए फिर दीरे दे अगर कोई भी कोई इंसान अगर सेट पे कुछ भी गिर जाया हो जाया वो शी सो केरिंग मैं उनको ऐसे शी वेरी इमोशनल और यह वेरी बीटिफुल परसंशी लुक्स बीटिफुल फ्रम इंसाइड आउट अवर्टिं मादब शी वेरी प्यूर आना इम वेरी लुक्ली एक जुनरी सेलिबिटी के लाइस सभी को फासिनेट कर थी ग्रामर वर्ट नाव यह सकसुफूल फोटोग्राफ के चरी लोग अटोग्राफ ले रहें बट बिहाइंड था क्या रूटीन होता है क्योंकि सेट पर जाना अभी आपके फान्स जाना चाहते क्या किस तरह का बट छुटी मिलती है तो हां मैं फिर बाद मैं किसी की नहीं सुनती हूं मैं बट अच्छा लगता है आफ्टर इवन अगर कोई डान्स भी करते हो और यह सी दो वीडियो मतलब यू सबसे मेरे लिए सबसे बेस्ट चीज है अगर मैं थक गई हुना बट अगर मैं नहीं थक जब यंग्सपे को फैसिनेट करता है वेस्टर लिए कटेंपरी दान्स भी आप यह सी किसा बट अगर मैं बट अगर मैं बट अपन से चाहती थी कि मैं कथक सीफू बट आप अफर पॉंट अगर मुझे लगा कि मुझे ट्राय कना चीए कि विग अगर मैं वीड़े जिए कथक कुछिपुडी कोई भी आपके जो इंडियन स्टाइल है अगर आप आपके जो कल्चर के से जुड़े हुआ है अगर वो स्टाइल अगर आप करोगे तब ही आप में मुझे ऐसा लगता है ग्रेस आएगा और आफ्टर लर्निंग कथक मैं अभी भी मैं मैं आन और आफ चेहरे पराल और आपके जो इस ले मेरे आपके कर एकूब करते है तो एक्न अगरा आपर आफ में अधर टो प्रियक अधर आपके उस्ट कर रहे हैं वुजट कर रहे हो कैसे अपना पर फ्रेश के ज़ीं अवाटेयं स्माइल क्या लिख कर एप बखाय के लिए की में की तर्क करिणा करीम, सेक ल ahí के लिए अटल्ज हमें ने इसपरेसिन के लिए पीजा करेनों अटोर्च प्र Su ungkinा अभी हुआ पूल रखाय के लिएभॉय में बीफरेसिती करिफीन कर Force ले में लिए "-1", अभी नाव आलियाभाट, everyone is very different but I just feel the Bollywood movie में जो मज़ा है ना, वो मज़ा कहीं में भी ऐसा है ने अभशीका, आयम Bhopal के fans के लिए say something about Darshak और जो पाथा के उसके लिए आप क्या कहना चाहोगे Keep watching, I am Bhopal videos and I have come for the first time in Bhopal, अभी मैं जाओंगी और मैंने सुना यहाँ का पोहा और जलेवी बहुत ज्यादा फेमस है यहाँ पोहा और जलेवी का combination मुझे समझ नहीं आए बट स्टिल आए और मौसम बहुत अच्छा है and yeah, thank you so much and please give us all the love and support for यह तिली कर गया है Thank you so much तो देखा यह थी व्रशी का महता और गौर्जियस और टैलेंटेड अक्टरस है और हमेशा फिट रहती है और डांस शायद उनका वो फिटनेस मंत्रा है So अगले प्रोग्राम में फिर आप से किसी शक्सित के अत्मलाकात होगी तब तर क्लिए, thank you